Good evening all of you. आज एक बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ जो सबका डाउट होता है। आपको बोर्ड पे टॉपिक साफ दिख रही होगी, SA 510 versus 710। इस पर्टिकुलर ये दो स्टैंडर्ड्स में हमेशा ही स्टूडेंट्स को, चाहे वो इंटर का हो या Final का स्टूडेंट्स हो, उनको हमेशा ही डाउट रहता है कि फ़र्क क्या है। तो मैं क्लास में तो समझाता ही हूँ, टॉपिक पढ़ाते हुए इंटर Final में, बावजूद उसके आज मैं राइटिंग में एक बार प्रॉपर तरीके से डिफरेंस करा रहा हूँ ताकि तुम्हारे पास रिकॉर्ड के लिए रह जाए कि क्या डिफरेंस है। कभी भी भूल जाओ हमेशा इसको रेफर बैक कर सकते हो, क्योंकि ये तो यूट्यूब पे जा रहा है, तो ये जो भी 10 मिनट का होगा वो हमेशा रहेगा तुम्हारे पास रिकॉर्ड के लिए कि कभी भी भूल जाएं कि भाई क्या फ़र्क है दोनों स्टैंडर्ड्स में, तो तुमको एकदम स्पष्ट तौर पे समझ में आ जाए। ठीक है, I will discuss it in all aspects, मतलब एक एक डिफरेंस जो भी है सब मैं डिस्कस करूंगा। ओके, मुझे इसमें थोड़ा बहुत ड्रॉ भी करना पड़ेगा, यहाँ पे तो कमी है, मुझे और थोड़ा सा ड्रॉइंग करना पड़ेगा विच I will draw, तो पूरा एकदम क्लियर हो जाएगा। ओके, मेरी बात को एकदम आप सुनते जाना। ओके, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रेड बॉक्स को देखो, रेड बॉक्स में क्या लिखा है, SA 510 initial audit engagement dash opening balances. एक बार सिर्फ और सिर्फ 510 पे फोकस करो। 510 अप्लाई कब होता है? माइंड you, अभी मैं स्टैंडर्ड पढ़ाने के लिए नहीं बैठा हूं, अभी मैं बस दोनों स्टैंडर्ड में डिफरेंस बताने को बैठा हूं एकदम सटाक तरीके से। ठीक है, मैं पूरी नॉलेज अगर डालने बैठ गया ना पे 510 की 710 की, तो वीडियो हो जाएगा 3 घंटे का। तो मैं पूरा 510 नहीं पढ़ा रहा, मैं बस डिफरेंस पढ़ा रहा हूं। ध्यान सुनो, 510 एक्चुअली अप्लाई कब होता है sir? When the company changes its auditor. कि कंपनी का पिछले 5 साल से कोई ऑडिटर था, इस साल कंपनी ने एजीएम में वो ऑडिटर को बाय बाय बोल दिया और एक नया ऑडिटर हायर कर रहे हैं। That means a change of auditor is taking place in the company. Change of auditor 5 साल के बाद भी हो सकता है, 10 साल के बाद भी हो सकता है, 2 साल, 3 साल, 4 साल के बाद भी हो सकता है। तो whenever there is a change of auditor, auditor बदला है तब 510 अप्लाई करता है, वरना अप्लाई नहीं करता है। तो 510 अप्लाइज when, नीचे देखो नीचे, when the company changes its auditor। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जब ऑडिटर चेंज होता है तब अप्लाई करता है। ऑन the other hand जो ये 710 स्टैंडर्ड है ना, कंपेरेटिव इंफॉर्मेशन, अच्छा 700 में जाने के पहले मैं रेड कलर को थोड़ा सा और बता देता हूँ, 510 को ही ध्यान से मेरी बात को सुनो। आप एक बात को समझो, suppose I am an auditor, कोई कंपनी है जिनके यहाँ पहले ऑडिटर कोई और करते थे, उन्हें हटाया गया है और मुझे अब नया ऑडिटर बनाया गया इस कंपनी का। तो सिंस मैं उस कंपनी का नया ऑडिटर हूं, तो मैं, मुझे एक बार तो चेक करना पड़ेगा ना कि पिछले साल का जो बैलेंस शीट पीएल है वो सही है कि नहीं है। क्योंकि पिछ-, तुमको पता होगा 3 तरह के अकाउंट होते हैं, real account, personal account, nominal account. Nominal account तो पीएल अकाउंट में जाके खत्म हो जाते हैं, बचा क्या, real account, personal account. Real account, personal account जो होते हैं वो कंबाइन होकर बैलेंस शीट में आते हैं। बैलेंस शीट को बैलेंस शीट क्यों बोलते हैं? बैलेंस शीट को बैलेंस शीट इसलिए नहीं बोलते क्योंकि वो बैलेंस करता है। Balance sheet is a sheet of balances.
जो अकाउंट्स नॉमिनल अकाउंट्स क्लोज हो गए पीएल में वो तो खत्म हो चुके हैं, बचा क्या? Real account and personal account, उनका बैलेंसेस बचा है, बैलेंसेस कैरिड फॉरवर्ड। तो जिनका बैलेंसेस बचा है वो सब बैलेंस शीट में आता है, ठीक है। बैलेंस शीट is statement जिसमें सारे बैलेंसेस आपको दिख रहे हैं। तो जो पिछले साल के क्लोजिंग बैलेंसेस हैं वही तो इस साल के ओपनिंग बैलेंसेस हैं। अब आप सोचो, अगर क्लोजिंग बैलेंसेस पिछले साल की गलत थे, उनमें एमएमएस था और ऑडिटर ने फिर भी सही ट्रू एंड फेयर व्यू दे दिया, तब वो सारे एमएमएस तो कंटिन्यू होके इस साल में भी आ जाएंगे, क्योंकि रियल अकाउंट और पर्सनल अकाउंट तो बंद नहीं करते ना सर, वो तो कंटिन्यू चलता है। तो अगर पिछले साल के क्लोजिंग बैलेंसेस में एमएमएस है तो वो तो as it is carry forward होते चला जाएगा और मेरे वाले पूरे Audit रिपोर्ट को, मेरे एफएस को भी अफेक्ट कर देगा। इसीलिए जब ऑडिटर चेंज होता है तो एक नए ऑडिटर की जिम्मेदारी है कि पिछले साल के क्लोजिंग बैलेंस जो कि इस साल के ओपनिंग बैलेंस है, ओबी है, उनको वो चेक करे कि उनमें कोई एमएमएस है या नहीं है। ये है। तो अब आप सोचो, whenever the company changes its auditors, first point of difference, this is the first point of difference, whenever the company changes its auditors, तब 510 लगता है, क्योंकि उस ऑडिटर को पिछले साल के क्लोजिंग बैलेंस यानी कि इस साल के ओपनिंग बैलेंस ओबी में एमएमएस ढूंढ ढूंढ के निकालने हैं। मकसद क्या है? मकसद है एक्यूरेसी। यहां मकसद एक ही होता है, हमें चेक करना है कि ओबी, ओबी मतलब ओपनिंग बैलेंस, वो एक्यूरेट है कि नहीं, उसमें कहीं एमएमएस तो नहीं है। There should not be any MMS, उसमें एमएमएस मटेरियल मिसस्टेटमेंट नहीं होना चाहिए। The purpose is accuracy. अब आप जरा इसे कंपेयर कीजिए SA 710 के साथ। ये पूरा पर्पस ही अलग है, ऑब्जेक्टिव ही अलग है। मतलब देखो, हम लोग चीज सेम देख रहे हैं, चीज सेम देख रहे हैं, पर हमारा पर्पस अलग है, ठीक है। देखो मैं सब समझाऊंगा, थोड़ा सा तुमको 10 मिनट समाई पेशेंस रखना पड़ेगा, तुमको टोटल समाई रखो, समझ में आ जाएगा मैं क्या बोलने जा रहा हूं। मैं एकदम नए नजरिए से बताऊंगा तुमको। 710, सर ये क्या है? सर इसको बोलते हैं comparative information. What is comparative information? आप जानते हो कि शेड्यूल 3 के हिसाब से जब बैलेंस शीट पीएल बनता है, शेड्यूल थ्री, शेड्यूल 3 जिसको हम लोग Audit की भाषा में एफआरएफ भी बोलते हैं, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। तो भैया जब शेड्यूल 3 के हिसाब से एफएस बनता है तो उसमें करंट ईयर फिगर्स के बगल में ही आप एक कॉलम डालते हो और प्रीवियस ईयर के फिगर्स भी डालते हो, current year figures, previous year figures, ताकि होता क्या है, कोई भी शेयर होल्डर जब वो एफएस को पढ़ेगा तो आप करंट ईयर में कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो आप कैसे समझोगे जब तक आपको पिछले साल का फिगर नहीं दिखाया जाए। कंपैरिजन करके तो पता चलेगा कि बढ़िया हुआ कि घटिया हुआ। सेल्स अगर पिछले साल के मुकाबले ज्यादा हुआ तो बढ़िया हुआ। आप कंपनी की परफॉर्मेंस को खुद से ही तो तय करोगे। अरे एक स्टूडेंट जो पिछले साल एग्जाम में 60% लाया था वो अगर इस साल 70% लाया तो, तो गुड न्यूज है, लेकिन जो 80% लाया था पिछले साल वो अगर 70% लाया तो बैड न्यूज है। You are looking at the same figure 70%, पर आपको यह समझना है कि वो सत्तर, वो 60 से 70 हुआ है कि 80 से 70 हुआ है। अगर वो 60 से 70 हुआ है तो गुड, 80 70 हुआ है तो बैड। तो कंपैरेटिव इंफॉर्मेशन हमारे हिंदुस्तान में क्या पूरे विश्व में चलता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में करंट ईयर्स के बगल में आप प्रीवियस ईयर का भी फिगर्स दो, so that we can compare and जज कि अच्छा हुआ कि बुरा हुआ। अब कंपैरेटिव इंफॉर्मेशन हर ऑडिटर को चेक करना पड़ता है, चाहे there is a change of auditor या there is an old auditor, मतलब वही सेम ऑडिटर चल रहा हो जिसे हम रिकरिंग ऑडिटर बोलते हैं या नया ऑडिटर आया हो, दोनों ही सूरतों में हमको 710 तो लगाना पड़ता ही है। तो अब आप इसको देखो जरा, एक अच्छा पॉइंट ऑफ कंपैरिजन है, दिखा रहा हूं मैं। In all cases whether new auditor और रिकरिंग ऑडिटर, जस्ट कंपेयर। 510 कब लगता है? When there is a change of auditors. कहने का मतलब हुआ कभी कभी, कभी कभी 510 कभी कभी लगता है। जनरली बोलूं तो 5 साल में एक बार लगता है when there is a change of auditor. और ये 710 कब लगता है सर? ऑलवेज, हमेशा, हमेशा लगता है। 710 हमेशा लगता है, हर साल लगता है। हर साल ऑडिटर को, चाहे वो नया ऑडिटर है चाहे वो पिछले साल का एक ऑडिटर कंटिन्यू चल रहा हो, उसको 710 लगाना ही पड़ेगा हमेशा। लेकिन 510 कब लगता है? कभी कभी। तो ये हुआ एप्लीकेबिलिटी। अब मकसद भी अलग है, मकसद भी अलग है। 510 में हम देखते हैं एक्यूरेसी, ग्रीन कलर एक्यूरेसी, कि ओपनिंग बैलेंस में कोई एमएमएस तो नहीं है ना, वो सही है ना, एक्यूरेसी टारगेट है। जबकि 710 में आप देखते हो कंपेरेबिलिटी। कंपेरेबिलिटी मतलब आपने करंट ईयर के बगल में लास्ट ईयर के फिगर डाले हैं विद अ सोल पर्पस कि शेयर होल्डर कंपेयर करके समझेगा कि अच्छा हुआ कि बुरा हुआ। But if the figures are not comparable तब तो बेकार है। जैसे क्या आप एक क्लास 2 के बच्चे को क्लास 10 के बच्चे से कंपेयर कर सकते हो? Can you compare that? No. Class 2 का कोई बच्चा है तो वो क्लास 2 के अपने बाकी दोस्तों के साथ ही आप उसका रिजल्ट कंपेयर कर सकते हो, आप 10 के स्टूडेंट के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। या साइंस और कॉमर्स का एग्जांपल ले लो, ठीक है, कोई साइंस का स्टूडेंट टॉप किया और कोई कॉमर्स का स्टूडेंट टॉप किया तो आप ये नहीं बोल सकते कि दोनों बराबर हैं, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रहा कि साइंस वाला तगड़ा तेज होगा, ऐसी बात भी नहीं, कॉमर्स वाला भी तेज हो सकता है। बट कंपेरिजन तब होता है जब आप एक लेवल पे खड़े हो, अलग अलग लेवल पे आप कंपेयर नहीं कर सकते, you can't compare, ठीक है। अब कल को मैं अगर सपोज सटक जाऊं और मैं जाके अपने पापा से पूछूं कि पापा देखो आपकी उम्र में मुकेश अंबानी कहां पर है, अपने बच्चों के नाम पे ये छोड़ा, आपने मेरे लिए क्या छोड़ा, तो is that comparison मतलब वाजिब कंपैरिजन? वो बिल्कुल नहीं है। आपको ये भी तो देखना पड़ेगा मुकेश अंबानी अपने फा, उनके फादर धीरूभाई अंबानी से लेगेसी लेके आ रहे थे, मेरे पापा मेरे दादाजी से लेगेसी लेके नहीं आ रहे थे। तो कंपैरिजन का भी एक बेस होता है, दो अलग अलग लेवल्स पे आप कंपैरिजन कभी नहीं कर सकते। 710 का टारगेट है to check the comparability, whether the two figures are comparable और not comparable. It's not about accuracy of the opening balance, it's not about the accuracy of the last year का figure, it's about comparability of the last year का फिगर। सबसे इंपॉर्टेंट जो डिफरेंस है वो ये समझो, ये है accuracy versus comparability सबसे बड़ा डिफरेंस है। प्रॉब्लम क्यों है? प्रॉब्लम ये है कि हम लोग कंफ्यूज इसलिए हो रहे हैं कि 510 का जो सब्जेक्ट मैटर है और 710 का जो सब्जेक्ट मैटर है वो सेम है। तो just because the subject matter is same that does not make it same. Think about it, think about it. एक uh, पूजा होती है, ठीक है, बिहारी लोगों में एक पूजा होती है, छठ पूजा होती है, उसमें शायद सूर्यास्त के वक्त, मतलब जब शाम को सूरज ढलता है तब जाके वो पूजा अर्चना करते हैं। तो शाम के वक्त गोधूली बोलते हैं शायद उसको हिंदी में, उस वक्त जब वो लोग पूजा करते हैं, वो जाके सनसेट को अगर देख रहे हैं तो उनका पर्पस क्या है? भगवान की पूजा करना। और वहीं पे कोई रोमांटिक कपल अगर इवनिंग में शाम को ढलते हुए देख रहा है तो उनका पर्पस क्या है? वो तो रोमांटिक एंगल से देख रहे हैं। दोनों सेम चीज को देख रहे हैं, they are looking at the sunset, they are looking at the sunset, same चीज, बट क्या पर्पस सेम है? क्या पर्पस सेम नहीं है, पर्पस अलग अलग है। दोनों डेटा का सब्जेक्ट मैटर सेम होता है पर पर्पस अलग अलग है। 510 is about accuracy. वहां मकसद ऑडिटर का है कि मैं तो नया आया हूं, पिछले साल के एफएस में अगर क्लोजिंग बैलेंस में गड़बड़ है तो इस साल का ओपनिंग बैलेंस गड़बड़ है, मतलब मेरा भी पूरा का पूरा एफएस में एमएमएस बढ़ जाएगा। और 710 में ऑडिटर का मकसद होता है कि दो फिगर्स जो साइड बाय साइड लिख रहे हैं हम लोग, करंट ईयर और लास्ट ईयर का, क्या वो कंपेरेबल है कि नहीं है, ये पर्पस है। तो purpose is the biggest difference. Next, ये तीसरा डिफरेंस जो आप देख रहे हो ना, ये है ऑडिटर्स ऑब्जेक्टिव। ये तो वही किताबी है जो स्टैंडर्ड में लिखा रहता है कि ऑडिटर देखता है कि ओपनिंग बैलेंस में एमएमएस तो नहीं है, और वहां पे देखता है 710 में कि comparative information as per schedule 3 डाला है कि नहीं, फिर इधर कि अकाउंटिंग पॉलिसीज लास्ट ईयर के सेम है कि नहीं, और फिर उधर इंफॉर्मेशन को प्रॉपरली क्लासीफाई करके सही कैटेगरी में डाला है कि नहीं। दिक्कत अभी और भी है कि क्यों सर अभी भी क्लैरिटी नहीं आ रहा, I will show it to you. अब सबसे इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, एक हेडिंग हम देंगे Audit प्रोसीजर्स। Audit प्रोसीजर्स, उससे आपको और क्लियर होगा कि 510 710 में क्या फर्क है। पता है ज्यादा Audit प्रोसीजर जो है ना वो 510 में होता है। एक second, let me draw this. ये देखो, अगर सपोज मैं 510 के Audit प्रोसीजर्स को इतने बड़े सर्कल से बनाऊं, ठीक है, तो फिर उस केस में 710 का सर्कल छोटा होगा, 710 का सर्कल इतना बड़ा नहीं होगा, it will be a smaller circle.
ठीक है, क्योंकि ज्यादा Audit प्रोसीजर्स जो हैं वो 510 में होते हैं। 510 में मोर Audit प्रोसीजर्स और इधर लेस Audit प्रोसीजर्स। ये फर्क समझ में आ रहा है? होता क्या है कि दोनों के ही प्रोसीजर्स में थोड़ा बहुत ओवरलैप है, इसीलिए कंफ्यूजन आता है कि दोनों में तो प्रोसीजर भी सर थोड़ा थोड़ा सेम सेम सा लग रहा है तो दोनों सेम है। टोटल सेम नहीं है सर, खाली वो जो आपको बीच में वो, अ, ओवरलैप दिख रहा है वो सेम है, बाकी उधर थोड़े अदर प्रोसीजर्स होते हैं, इधर भी अदर प्रोसीजर्स होते हैं, पर 510 में ज्यादा प्रोसीजर होते हैं इसीलिए बड़ा सर्कल, और 710 में कम प्रोसीजर होते हैं इसलिए छोटा सर्कल। ठीक है, 510 में हमारा मकसद क्या है? 510 में हमारा मकसद होता है टू चेक एक्यूरेसी। मैं बार बार बोल रहा हूं एक्यूरेसी। तो एक्यूरेसी चेक करने के लिए we have to perform lot of audit procedures on opening balances to obtain SAAE। SAE मतलब sufficient appropriate audit evidence on opening balances। वहां पर इस तरफ में बहुत मेहनत करनी पड़ती है, because मैं नया ऑडिटर बन के आया हूं, there is a change in the auditor. तो पिछले ऑडिटर ने क्या किया I don't know, वो अपना Audit वर्क पेपर तो मेरे को देगा नहीं, वो तो अपना Audit वर्क पेपर पिछले वाला मेरे को देगा नहीं, तो मुझे तो ओपनिंग बैलेंसेस जो इस साल के हैं, यानी कि पिछले साल क्लोजिंग बैलेंस, उस पर मुझे और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, lot of audit procedure perform करने पड़ेंगे, inquiry, confirmation, analytical procedure to find out कि वो एक्यूरेट है कि नहीं है। तो I have to perform lot of audit procedures to obtain SAAE, sufficient appropriate audit evidence on opening balances. ये मुझे बहुत करना पड़ेगा, ठीक है। जबकि इस तरफ अगर मैं बात करूं, उस तरफ जाओ 710, तो 710 में मुझे बेसिकली चेक करना पड़ता है कि previous years closing figures have been correctly brought forward in current year. मुझे तो कंपैरिजन चेक करना है, तो मुझे तो एक्यूरेसी से मतलब नहीं है, मुझे तो ये देखना है कि पिछले साल आपने बैलेंस शीट में जो क्लोजिंग फिगर्स डाले थे क्या वही के वही करेक्टली ब्रॉट फॉरवर्ड हुए हैं इस साल के नहीं हुए, मतलब सेम है कि नहीं, फिगर सेम है कि नहीं, मैच कर रहा है कि नहीं। Because जैसे आप शेड्यूल 3 में करंट ईयर के बाजू में लास्ट ईयर डालते हो, वैसे ही पिछले साल भी तो आपने बैलेंस शीट बनाई होगी, उसमें भी उस साल का करंट ईयर और उसके पहले का लास्ट ईयर होगा। कल को कोई शेयर होल्डर दोनों एनुअल रिपोर्ट उठा के बैठ गया, कल को कोई शेयर होल्डर 2019 का और 2020 का एनुअल रिपोर्ट उठा के बैठ गया, बोला कंपेयर करते मैच कर रहा है कि नहीं, तो वो प्रॉब्लम हो जाएगी बहुत बड़ी। तो मुझे देखना है बैलेंसेस करेक्टली ब्रॉट फॉरवर्ड हुए हैं कि नहीं। अब तुम ही मेरे को बताओ उसमें ज्यादा मेहनत होगा क्या? खाली ये देखना कि 2019 के बैलेंस शीट में क्या फिगर्स था, वही सेम फिगर्स इस साल प्लॉट हुआ है कि नहीं 2020 के लास्ट ईयर वाले कॉलम में, वो कोई बहुत बड़ा मेहनत का काम है क्या? नहीं, मेहनत का काम सर ये है। सर कुछ कुछ कॉमन भी है, कुछ कुछ कॉमन क्या है? अकाउंटिंग पॉलिसीज, वो आपको दोनों ही केस में देखनी पड़ती है।
वो आपको दोनों ही जगह देखनी पड़ती है, 510 में भी 710 में भी, कि लास्ट ईयर जो अकाउंटिंग पॉलिसी कंपनी फॉलो कर रही थी वो सेम अकाउंटिंग पॉलिसी इस साल भी फॉलो हो रही है कि नहीं हो रही, consistent application of accounting policy, और अगर नहीं हो रही है तो जो भी चेंजेस है वो डिस्क्लोज किए गए हैं कि नहीं। तो जहां तक अकाउंटिंग पॉलिसी की कंसिस्टेंसी देखने का सवाल है, दैट्स अ कॉमन प्रोसीजर, वो हम 510 में भी करते हैं, 710 में भी करते हैं, ठीक है। इसीलिए तो झमेला तैयार होता है, स्टूडेंट को पढ़ते लगता है सर ये भी तो वही है, वो भी तो वही है, सेम ही तो है। अरे थोड़ा मैच कर रहा है, पूरा मैच नहीं कर रहा। पर्पस अलग है, प्रोसीजर्स अलग हैं, एप्लीकेबिलिटी अलग है, ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव भी अलग है, दैट्स द डिफरेंस। तो आई होप तुमको अब इसके थ्रू डिफरेंसेस समझ में आए हो कि 510 में और 710 में क्या डिफरेंस है, ठीक है। इसमें नोट्स ज़्यादा था नहीं कि मैं नीचे लिंक विंक डालूं, बस ये थोड़ा सा ही है, तो ये तो वीडियो में ही तुमको दिख रहा है, तुम इसको हाथ से भी ड्रॉ कर सकते हो या whatever you want to do like. तो इसका कोई नोट्स का लिंक नहीं है नीचे, ये आपके सामने देख लो इधर, ठीक है, कि 510 और 710 में क्या फ़र्क है। अभी समझ में आ रहा है? 510 में मैं नया ऑडिटर हूं, मुझे पिछले साल के फिगर्स का एक्यूरेसी चेक करने के लिए पूरा मेहनत करना है, प्रोसीजर करना है। 710 में मैं नया हूं या पुराना हूं, मुझे बस ये देखना है कि करंट ईयर और इस साल लास्ट ईयर के जो फिगर्स है कंपेरेबल है कि नहीं है, थोड़ा सा काम करना है, ज़्यादा काम नहीं करना है। That's the difference in the two standards. Thank you.